हाई फ्रेम तरुम्स का टुट्रेल में आपका स्वगत है आज हम आपको बताने जा रहे हैं बेबी लाश्टिक पैंट जिसकी लंबाई है 18 इंच और चोड़ाई है सारे 10 इंच पर से 2 इंच मोरने के लिए जिसमें लाश्टिक लगेगा नीचे से 2 इंच मोरने के लिए और यहां से 14 इंच ले लेना है और यह अंदर की तरफ हाफ इंच करकर तिरसी लाइन डो करने यहां से 2 इंच लेना है इधर से भी 2 इंच और सिधे गुलाई करके लाइन डो करना है यह चरखुट मियानी के लिए उपर से 4 इंच चरख 4 इंच और लंबाई 5 इंच लेकर चरखुट लंबाई है 18 इंच चरख 10 इंच हीप्स है 16 इंच मियानी लंबाई चरख 5 इंच लंबाई और चरख 4 इंच यह दोनों बढ़ावर की ले सकते हैं आपको पेपर पर बताते हैं जिसके लिए हमको टूफोल्ड पेपर लिए हैं इसको फॉल्फोल्ड करके फूल पेपर को देखे इस तरह से फॉर्फोल्ड पूरी लंबाई है 18 इंच और चवराई है साथ 10 इंच दो इंच उपर से मोरने के लिए मोरकर जिसमें इलास्टिक लाएगा और नीचे से यहां से देखिए दो इंच लेकर और इधर चेड्व इंच लेकर सिधा हल्का साबुलाय देते हुए लाएन ड्रो करदे नहां और उपर से यहां पिंच लाएन ड्रोक मेरा नसुल नसुला करके इस तरह से देखिए इस तरह से कट कर देना है देखिए इस तरह से पैंट की कटिंग हो गई है उपर मुरा हुआ था इसको कट कर लेंगे चलिए आपको मियानी काट के दिखाते है मियानी की चवराई फोर इंच और लंबाई फाइव इंच है देखिए इस तरह से अब इसको तिर्चा कट कर देंगे इस तरह से आईसे मोर कर बचेवे को काट में देखिए इस तरह से म्यानी देखिए म्यानी चलिए अब आपको इस तरह से म्यानी एक तरफ लगा कर अब इसके दूसरे पैर में इसको ऐसे करके पूरे सिलाई कर देना है इस तरह से देखिए अब दूसरे तरफ इसको म्यानी लगाएंगे इस तरह से इसको करके पूरे सिलाई लगाएंगे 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 अब उपर से दो इंच दो हमने लिए थे उसको मोर देंगे पूरे पर हम आपको बता देंगे यह किस तरह से बच्चो का कमर नाप कर इलास्टिक लगा देना है सिल देना है जितना कमर है उतना लेकर और नीचे की तरफ ऐसे यहां पर देखिए इलास्टिक के साथ टैज करते ना है कि इस तरह से दोने तरफ से आप यहां से शिलाई लगा देंगे आप यहां से आप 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 कि बच्चों का प्लास्टिक पैंट पुरी तरह से इस सिला गया है अब इसको पूरा मोर कर निचोर देंगे इससे निचोरने से फटता नहीं है और फिर आची तरह से हम प्लाट सकते हैं इसको कि अधिक है कि मारा बच बेबी एलास्टिक पैंट बनकर तयार है यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताए अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राब करें जरूर करें थैंक यू कर दो